हेलो फेंड्स आप सभी का श्वागत है आज के इस नए वीडियो में तो दोस्तों मैं आज आप सभी के साथ डिसकस करने वाली हूं एक बहुत इसफुल रेमेंडी के बारे में जिसका नाम है mes endorse ग civद रेमें यानी सब्कक्स दोस्तों में अक्सिजन आप सब्सक्राइंगे के इस मेडिशीन को यूज करेंगे, कितने डोज यूज करेंगे और कभ यूज करेंगे. तो शुरू करने से पहले अगर आक याप मेरे चानल पे पहली बार आहें, तो जम्साद को सब्सक्राइब कीजी और बे लाइकन को प्रेस कीजी. तो चलिए डिस्कस करते हैं कि किनकिन कंडिशन में आप इस मैडिशीन का यूज करेंगे और इसका लाव उठाएंगे तो दोस्तों जो हमारी पहली condition है यह उन लोगों के लिए भी बहुत अच्छी medicine है जिनको अस्थमा की problem है और अस्थमा की वज़ा से उनको सांस लेने में problem हो रही है उनको dysnea हो रही है difficulty of breathing हो रही है और उनके body में oxygen की कमी हो रही है तो इस case में भी आप इस medicine को use करेंगे आपको बहुत help करेगी तो दोस्तों अस्थमा के case में जब हमारे एर्वे जो होते हैं वो नेरो हो जाती है तो हमारे body में क्या होती है oxygen का कमी हो जाती है तो यह medicine हमारे blood में oxygen का level बढ़ाती है दोस्तों यह उन लोगों के लिए भी बहुत अच्छी medicine है जिनको cardiac अस्थमा की problem है यान उसकी वज़र से उनको सांस फूल रही है नहीं आस्तमा की जैसा problem हो रही है तो थोड़ा भी एक्जर्शन करते हैं उससे में उनको ऐसा feel होता है want to breathe मैंने उनको लगता है जल्दी जल्दी सांस ले तो उस condition में भी आप इस medicine को यूज करेंगे तो आपको बहुत अच्छी result मिले second condition है दोस्तों आप नी मोनिया की case में भी इसको यूज कीजिए आपको बहुत अच्छे result मिलेंगे या आपके chest में congestion हो गई है सांस लेने में problem हो रही है या inflammation हो गई है आपके swelling हो गई है तो उस case में भी medicine बहुत help करती है सानी तरह से आप बोल सकते हैं कि speedo spama जो medicine है आपके lung के लिए एक tonic है तो यह आपके lung के strength को बढ़ाती है उसको strong करती है तो दोस्तों जो speedo spama जो medicine है यह बहुत अच्छी medicine है आपके respiratory system के लिए या कोई भी temporary obstruction आपके respiratory system में होती है तो यह medicine उसको remove करती है और आपके body में oxygen का level perfect करती है तो उस case में भी आप इस medicine को use करें बहुत अच्छे result मिलेंगे दोस्तों हमारी third condition है तो यह उन लोगों के लिए भी बहुत अच्छी medicine है जिनके blood में urea का label ज्यादा होने के वोज़े से उनको सांस लेने में problem होती है तो इस step के अगर आपको कोई भी problem हो तो इस medicine का जरूर उच करें और उसका love उठाए तो दोस्तों आगे हम लोग जानते हैं कि इस medicine को कितने डोज लेंगे और कैसे लें तो दोस्तों आपको क्या करनी है इस medicine को आपको एक दिन में तीन बार लेंगी है आप क्या किजिए एक चौथाई का पानी लिजिए उसमें 10 drops add किजिए और दिन में आप इस medicine को तीन बार लिजिए सुबह दो पहर रा आपको बहुत help मिलेंगे thank you, take care